हेलो दोस्तों, welcome to Tagar Art And Craft. आज हम paper का हैंड फैन बनाने जा रहे हैं। इसके लिए हमें चाहिए paper. ये जो paper है ये है, चौड़ाई में चौड़ाई में है इलेवन इंच और लंबाई में है थर्टी वन इंच। देखिए paper को पहले फोल्ड करेंगे। ये एक इंच का नाप के हिसाब से मैं फोल्ड कर रही हूँ। दोनों तरफ फोल्ड करेंगे, एक बार इस साइड में, एक बार उस साइड में। ये आपके पास अगर ये वाला paper नहीं है, जो हम लोग मार्केट से कपड़ा खरीदते हैं तो कभी-कभी मोटा जो कपड़ा होता है वो जो पैकिंग देता है उससे भी होगा, नहीं तो न्यूज़पेपर को आप दो तीन बार करके अच्छे से चिपका के भी ऐसे बना सकते हो। ये paper बहुत हार्ड है, इसलिए इसको थोड़ा सा दबा के करना पड़ रहा है। देखिए ये पूरा हो गया। अभी इसको बीच में से ऐसे फोल्ड करेंगे, दोनों को इधर से ऐसे चिपका देंगे तो ये ऐसे पूरा रेडी हो जाएगा फैन। अभी देखिए सुई धागे के मदद से ये बीच में इसको सिलाई कर देंगे। ये मोटा वाला सुई ली हूँ और इसमें उसी कलर का धागा तीन चार तीन चार लेयर का ली हूँ। देखिए वो नहीं हो रहा है तो इसको ऐसे करके थोड़ा थोड़ा करके लेंगे और थोड़ा थोड़ा करके उसके अंदर डालते जाएंगे सुई को। जिस साइड से लेकर आए थे उसी साइड में इस सुई को निकाल लेंगे, फिर रिपीट उधर, उधर से घूम के इधर आएंगे।
देखिए अभी इधर दोनों को जो धागा था उसको एक नॉट लगा लेंगे। अभी जो हैंड फ़ैन का हैंडल बनाने के लिए, हैंडल के लिए हमें कोई हार्ड टाइप का आपके पास अगर लकड़ी होगा, पतला सा चाहिए, तो अब मेरे पास कुछ नहीं था तो मैं ये जो डिटर्जेंट, लिक्विड डिटर्जेंट का जो डब्बा था उसी से ऐसे दो स्ट्रिप काटी हूँ। ऐसे दो को जोड़ देंगे, एक से नहीं हुआ तो दो का दो डब्बा था तो दो से काटी हूँ। काट के ये मेरे पास वो मलाई कॉट है, ये मलाई कॉट को पहले वो दो प्लास्टिक का जो काटी हूँ उसको चिपका ली हूँ, फिर इसको मलाई कॉट के पहले मलाई कॉट की मदद से रैप कर दूँगी। देखिए ये मुंह दिखाई ना दे, मुंह में जो प्लास्टिक है वाइट कलर का, इसीलिए इसको आराम से कर रही हूँ। पहले ग्लू लगा ली हूँ ग्लू गन की मदद से, फिर इसको धीरे धीरे करूँगी। देखिए देखिए एक भी थोड़ा सा भी दिखाई नहीं दे रहा। अभी इसको ऐसे रेप रैप करते चली जाऊंगी। देखिए दो दो हैंडल उसका रेडी कर ली हूँ। अभी इधर इसको ग्लू के मदद से, ग्लू गन की मदद से चिपका लूँगी। फेविकॉल से भी कर सकते हो, लेकिन फेविकॉल में बहुत टाइम लगाते हैं, दिखाने में फिर बहुत टाइम लगेगा, तो इसीलिए मैं ग्लू गन की मदद से ही करती हूँ। देखिए अभी हैंडल जो बनाई हूँ, हैंडल को भी इस साइड में जो खुला हुआ है उधर चिपका देंगे। पूरा ग्लू पहले अच्छे से लगाएंगे एकदम पूरा भर के। इस साइड में भी चिपका लूँगी। देखिए दोनों तरफ चिपका दी। अभी बीच में जो खाली पोर्शन है उधर थोड़ा दिखने में ख़राब लग रहा है, तो उधर मेरे पास पम पम बना हुआ है तो वो चिपका रही हूँ उधर। अभी ये जो जब पंखे को जब ऐसे बंद करके रखेंगे तो ये जो ग्रीन वाला हिस्सा है, ये जो पिंक वाला हिस्सा है इधर दिखाई देगा, तो इधर ग्लू गन लगा के ये जो मलाई कॉट है उसको भी घुमा घुमा के चिपका देंगे इधर।
ग्लू बहुत गर्म होता है तो हाथ से आप मत कीजिएगा, कोई भी आप पेन या कुछ भी ब्रश के मदद से उसको दबा दबा के कीजिएगा, कोई गैप ना छूट जाए। देखिए पूरा में लग गया। अभी ये इतना दिखाई नहीं दे रहा है। जब आप पंखा खोलेंगे तो आपको दिखाई नहीं देगा, जब बंद करेंगे तब दिखाई देता है वो। अभी ये ग्रीन का जो मेटल कलर है फैब्रिक का, तो उसको ही थोड़ा सा डेकोरेशन के लिए चारों साइड में लगा देंगे। अभी इस बैग फैन को लग रखने के लिए एक बैग बनाएंगे, जो ये शॉपिंग बैग होता है जो देता है दुकान से, तो उसको पहले ऐसे काटूंगी, काट के इसके लिए एक बैग बनाऊंगी। इसको इस बैग के अंदर आप रख के, अब जब गर्मी आ रही है तो गर्मी में आप बैग में लेके जा सकते हो। तो आप कहीं भी अगर गर्मी लग रहा है तो आप हवा कर सकते हो, इससे अच्छा हवा भी आएगा। और बैग में पड़े पड़े ख़राब ना हो जाए इसीलिए एक बैग बनाना भी दिखा रही हूँ छोटा सा। देखिए मुंह में इसमें डोरी डालने के लिए पहले इसको ऐसे चिपका लेंगे। आपके पास मशीन है तो आप सिलाई कर लीजिएगा, और भी स्ट्रांग होगा, और नहीं तो ये भी करेंगे तो थोड़ा सा आपको देख के करना पड़ेगा आराम से। और इस साइड भी चिपका देंगे। देखिए अभी जो मलाई कट था उसी को उसके नाप के हिसाब से काट के इधर डोरी डाल देंगे। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। आपको कुछ भी चीज़ सीखना है तो आप बता सकते हो, मैं पूरी तरह से कोशिश करूँगी। देखिए इसको मुंह को भी चिपका देंगे। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए thank you. मिलते हैं आपको अगले वीडियो में। बाय।